हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो आज हम बात करने वाले हैं acko insurance के बारे में कि बेसिकली हमारा कैसा रहा recent experience Acko car insurance related जब हम क्लेम करने गए थे और क्या-क्या डिफिकल्टीज हमें इसमें फेस करनी पड़ी। दोस्तों ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है क्योंकि मैं डिटेल में सब चीजें बताने वाला हूँ, लेकिन अगर आप गलती से भी acko insurance लेने की सोच रहे हो तो इस वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि आपके पैसे जरूर बचाएगा। दोस्तों इस वीडियो देखने के बाद आप खुद डिसाइड कर लेना कि आपको ये इंश्योरेंस लेना चाहिए या फिर नहीं। सो बेसिकली दोस्तों मैं तीन साल से acko insurance ले रहा था क्योंकि मैं पर्सनली नई कंपनीज को चांस देना चाहता हूं कि यार वो कोई नई कंपनी अगर मार्केट में आ रही है तो let's them, let's give them a try. So मैं तीन साल से इंश्योरेंस को ले रहा था, थोड़ा सस्ता भी है ये, तो मैंने कहा चलो इसको ट्राई करते हैं। और इस बार हम लोग ने ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई के आसपास हमारा एक छोटा सा एक्सीडेंट हुआ, तो हमने कहा चलो क्लेम कर लिया जाए। सो दो अगस्त के आसपास हम लोग क्लेम करने गए Hyundai की टीम में, तो उन्होंने हमें बोला कि आप acko के कॉल सेंटर पे क्लेम इंटीमेट कर दीजिए, आपको एक नंबर आ जाएगा। तो acko के कॉल सेंटर पे हमने कॉल किया, वहाँ पे उन्होंने हमसे रीज़न पूछा, तो हमने उन्हें बताया कि लेफ्ट साइड से हमारा एक ऑटो जा रहा था, उसने एक स्क्रैच मारा। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे इतना बड़ा एक स्क्रैच आया था जो कि फ्रंट डोर से लेके आगे के टायर के ऊपर तक की जो जगह है उस पर लगा था। इसको फेंडेंट बोलते हैं, जो मुझे नहीं पता था। सो, उसके बाद मैंने उनको बताया कि मैंने थोड़ा सा राइट लिया तो एक गाड़ी जा रही थी, उसने मेरे बम्पर को निकाला, आगे से टकरा के गई और फिर आगे अल्टीमेटली एक मेट्रो के शेड थे, थाने में मैं रहता हूँ यहाँ पे बॉम्बे में, तो वहाँ मेट्रो के शेड पे जाके मेरी गाड़ी टकराई, तो ये डैमेजेस हुए, मल्टीपल इंसिडेंसेस थे करके। तो उन्होंने कहा ठीक है, हम आपको एक लिंक भेज रहे हैं, आप उस पर जाके ये सब अपडेट कर दीजिए, अपनी डिटेल्स डाल दीजिए। तो उनकी लिंक पे फिर अगेन रीज़न पूछा गया, मैंने ये रीज़न डाल दिया वहाँ पे और फिर मैंने इंटीमेट कर दिया, मुझे क्लेम इंटीमेशन नंबर आ गया था दोस्तों। फिर उसके बाद क्लेम इंटीमेशन के बाद वहीं मेरे को तुरंत एक और acko के टीम से कॉल आया, एक सर्वेयर उन्होंने असाइन किया था, उसका मुझे कॉल आया कि सर कैसे हुआ एक्सीडेंट। तो मैंने फिर दोबारा उनको बताया, रिपीट करा कि ये ऐसे ऐसे एक्सीडेंट हुआ। बोला ठीक है सर, हम क्लेम सर्वे करने आ जाएंगे, आप गाड़ी छोड़ के जा सकते हैं। फिर हम लोग वहां से निकल गए दोस्तों। सो पूरा दिन हो गया दोस्तों। फिर शाम को मुझे एक मैसेज आया कि आपका क्लेम सर्वे हो गया है and we will keep you posted करके ऐसा कुछ मैसेज आया। फिर उसके बाद अगले दिन मेरे को एक कॉल आता है acko insurance की टीम से, एक बंदे का, एक सर्वेयर ही थे, वो मुझे बोलते हैं कि सर आप, मैं acko से बोल रहा हूँ, आपका एक्सीडेंट कैसे हुआ। अब मैं यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा वो हो गया कि यार मैं कितनी बार आपको समझाऊं, मुझे लिटरली ये वाला गोलमाल का सीन याद आ गया था दोस्तों।
बचपन में देखा था, लॉलीपॉप खाता था, छोटी चड्डी पहनता था, बड़ी शरारत करता था।
जी हाँ, मुझे ऐसे ही लग रहा था कि यार अब मैं इनको कितनी बार समझाऊं कि मेरा एक्सीडेंट क्या हुआ। मैंने उनको वही बोला कि सर मैंने आपकी वेबसाइट पे ऑलरेडी डाल रखा है एक्सीडेंट कैसे हुआ है, आपके कस्टमर केयर पे आपके सर्वेयर को, I think I don't know आप थे कल या कौन थे, मैंने सारी डिटेल्स दे रखी हैं, आप बार बार मुझसे क्यों ये सवाल पूछ रहे हैं, आप मेरा क्लेम करिए, स्टार्ट करिए। आप लोग क्लेम करते हैं कि तीन दिन के अंदर acko आपका क्लेम सेटल कर देता है, मतलब क्लेम इनिशिएट तो आपका एक दिन में हो जाना चाहिए। तो बोलते हैं नहीं सर आप झूठ बोल रहे हैं, आपकी गाड़ी पत्थर से टकराई है, आपका क्लेम अप्रूव नहीं होगा, आप दो क्लेम एक साथ ले रहे हैं, एक लेफ्ट स्क्रैच का और एक आगे बम्पर का, आपका एक ही क्लेम अप्रूव होगा। सो, यहाँ मुझे दोस्तों थोड़ा सा इशू लगा कि यार मेरी इंटीग्रिटी पे कैसे आप सवाल उठा सकते हो, आप वहाँ मौजूद नहीं थे। तो मैंने उनसे पूछा आप कैसे बोल सकते हैं कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, क्या आप पास देख सकते हैं या फिर आप एक्सीडेंट साइट पे अवेलेबल थे उस वक्त? तो बोलता नहीं सर आपको एक ही क्लेम मिलेगा। तो मैंने कहा यार आपका प्रॉब्लम क्या है कि मैं दो क्लेम ले रहा हूँ एक साथ या फिर मैं झूठ बोल रहा हूँ? बोलते नहीं सर ये गाड़ी पत्थर से टकराई है, आपको एक ही क्लेम मिल सकता है, आप देख लीजिए कौन सा लेना है। सो बेसिकली दोस्तों होता है क्या है कि जीरो डेप पॉलिसी जो होती है उसमें हर बार जब भी आप क्लेम करने जाएंगे तो हजार रुपए आपको देने पड़ते हैं, बाकी कंपनी बेयर करती है। सो, उस रूल के चक्कर में वो चाहते थे कि मैं दो बार क्लेम करूं तो दो बार मुझे हजार हजार रुपए देने पड़ेंगे। सो, मैंने कहा देखो यार मैं मेरी गाड़ी एक ही बार एक पूरा एक्सीडेंट हुआ है, मुझे एक ही क्लेम लेना है, मैं दो क्लेम में नहीं लूंगा, अब आप बताइए क्या करना है आगे। तो बोलते हैं हम आईआरडी ऑफिसर अपॉइंट कर देंगे, ये कर देंगे, आपको क्लेम देने का, आपको जिसको अपॉइंट करना है करिए, क्योंकि मुझे पता था मैंने कुछ गलत बोला नहीं। मैंने कहा आप आईआरडी ऑफिसर अपॉइंट कीजिए, जिसको करना है करिए, मुझे दोनों क्लेम एक साथ चाहिए क्योंकि मेरी गाड़ी एक ही बार टकराई है। फिर यहाँ उन्होंने मुझे धमकी दी दोस्तों, मुझे बोलते हैं कि नहीं सर आप आईआरडी ऑफिसर आ जाएगा और आप भूल जाइए कि आपको दो क्लेम मिलेगा, आपको क्लेम तो एक ही मिलने वाला है, आप देख लीजिए जो करना है कर लीजिए। अब जैसे उसने मुझे ये बोला ना दोस्तों, मैंने तभी सोच लिया कि अब मैं इस पे एक वीडियो बनाने वाला हूँ, क्योंकि ये कंपनीज को पता होना चाहिए कि ये नाइन्टीज़ का ज़माना नहीं है कि आप किसी को भी धमकी दे दें, आपको घूस खिलाई जाए क्लेम अप्रूव कराने के लिए। ये 2021 है, ये सोशल मीडिया का ज़माना है, जहाँ जहाँ पे अगर ऐसा गाना वायरल हो सकता है दोस्तों
जाने मेरी जाने मन, बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं।
तो ऐसा लॉजिकल वीडियो भी वायरल हो सकता है। मैं चाहता हूं कि आप लोग इस वीडियो को वायरल कीजिए, यानी कि इस वीडियो को एटलीस्ट शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि वो इंश्योरेंस ना ले। दोस्तों मैं आगे भी आपको सारे रीजंस देने वाला हूं कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, और मैं चाहता हूं कि acko की टीम तक ये वीडियो पहुंचे और उन्हें पता चले कि धमकी आप जो दे रहे हो ना इस आज की डेट में, वो कोई काम नहीं आने वाली है। आप मुझे बोल रहे हो कि आपको जो करना है कर लो, आपका एक ही क्लेम पास होगा, पर मैंने उसके बाद उससे कोई बात नहीं की, बंदे का फोन मैंने काट दिया। फिर मैंने तुरंत उनके ट्विटर पे कंप्लेंट डाली, मैंने लिखा कि आपका बंदा मुझसे इस तरह से बात कर रहा है। मैंने साइमल्टेनियसली जीमेल पे उनको मेल किया, तो ये सब मैंने एस्केलेशन स्टार्ट कर दिया और उनका रिस्पॉन्स बहुत फास्ट था दोस्तों। acko की टीम ने रिस्पॉन्स बहुत फास्ट किया है, वहां पे मैं उनकी तारीफ करूंगा। एक घंटे के अंदर मुझे कॉल्स वगैरह आ गए, सब कुछ आ गया। तो उस बंदे ने मुझे बोला कॉल करके, जो उनके एस्केलेशन टीम के थे, कि अब आप निश्चिंत रहिए, हम एक सर्वेयर असाइन कर रहे हैं आपके लिए अलग से, वो आपका देखेगा और आपको आने वाले समय में हमारे साथ कोई भी गलत जो है experience नहीं होगा, सब आपका अच्छा होने वाला है। तो मैंने कहा चलो ठीक है, आप मेरा अप्रूव कर दीजिए, जो भी है जल्दी करिए, दो दिन ऑलरेडी हो गए हैं। अब तीसरे दिन फिर मैं एक और सर्वेयर गया, उसका मेरे को उसने सर्वेयर वे किया, मेरे को फिर उसका कॉल आया, मेरे को बोलता सर मैंने आपका ये सब सब अप्रूव कर दिया, आपके नीचे के डेंट स्क्रैचेस वगैरह सब अप्रूव हो गए हैं, ये आगे का जो आपका डोर के आगे का ये जो स्क्रैच है वो मैंने अप्रूव नहीं किया है। तो मैंने कहा क्यों अप्रूव नहीं किया है भाई साहब? तो बोलते नहीं सर ये ऑटो का स्क्रैच नहीं है, ये किसी और चीज़ का स्क्रैच है। अब यहाँ पे ये फिर मुझे झूठा साबित कर रहे हैं कि मैं झूठ बोल रहा हूँ।
अब मुझे समझ नहीं आता है, मैंने कहा यार भाई साहब आप कैसी बात कर रहे हो, ये एक लंबा स्क्रैच साथ में दिख रहा है, डोर का स्क्रैच आपको ऑटो का स्क्रैच लग रहा है, ये आगे का स्क्रैच आपको ऑटो का नहीं लग रहा, और आप कैसे बोल सकते हो कि ऑटो का स्क्रैच नहीं है? मतलब आप लोग कैसे कोई एक्स्ट्रा पावर्स हैं ये सब पता लगाने के लिए? सो बोलते हैं नहीं सर हम सब चीज़ अप्रूव नहीं कर सकते हैं। और पीछे भी दोस्तों एक राइट साइड पे एक छोटा सा डेंट था बैक में, तो वो भी उसने डिसअप्रूव किया। खैर वो पुराना एक्सीडेंट का था, तो मैंने कहा देखो अगर आपको एक ही एक्सीडेंट कवर करना है तो I agree कि वो पीछे वाला पुराना एक्सीडेंट है तो आप उसको मत करिए अप्रूव, कोई बात नहीं, बट ये तो एक ही एक्सीडेंट का है ना, पूरा एक लंबा स्क्रैच दिख रहा है, कोई भी बता सकता है कि ये एक ही एक्सीडेंट का स्क्रैच है, एक लाइन में जा रहा है। बोलता है नहीं सर। मैं सोचा यार
कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये?
किस तरह से आप ये सब बोल सकते हो, एक आप सामने वाले कस्टमर की इंटीग्रिटी पे सवाल उठाए जा रहे हो, उठाए जा रहे हो, उसको झूठा साबित करते जा रहे हो। और तब तक तो मेरा ना दोस्तों अभी कंपनी से विश्वास ही उठ गया था और मैंने बोला यार जाने दे, थर्ड डे हो गया, मेरे को मेरी गाड़ी चाहिए, मैं रोज़ ट्रैवल कर रहा हूँ, मैं थाने से पवई ट्रैवल करता हूँ। अब जो लोग बॉम्बे में रहते हैं उनको पता होगा कि डेली का आने जाने का खर्चा ही कुछ सात सौ आठ सौ हो जाता है। और acko क्लेम करती है कि अगर तीन दिन में आपका इंश्योरेंस सेटलमेंट नहीं हुआ तो हम आपको कैब एक्सपेंसेस देंगे। मैंने कहा जाने दे, ये सब पे नहीं पड़ता। मैंने कहा ठीक है भाई साहब, आपको जो अप्रूव करना है आप कर लो, जो नहीं करना है मैं बाद में करा लूंगा, स्क्रैचेस वगैरह मैं बाद में देख लूंगा। तो इतना हो गया दोस्तों। और Hyundai की टीम ने हमसे स्टार्ट में एक हफ्ता मांगा था कि एक हफ्ते में आपकी गाड़ी हम कर देंगे। सो Hyundai ने दोस्तों चार दिन के अंदर पूरी गाड़ी ठीक कर दी। उनका मेरे को मैसेज आया I think total four five days बाद कि आपकी गाड़ी ठीक हो गई है, now we are waiting for insurance claim का जो लाइबिलिटी है वो क्लियर होने का। मैंने कहा चलो अच्छा जल्दी हो गई, एक हफ्ते के अंदर हो गई। अब आठवां दिन हो गया, कोई मुझे कॉल नहीं आया ना Hyundai की टीम से ना फिर acko वगैरह की तरफ से। तो मैंने कहा चलो ठीक है, शायद लाइबिलिटी क्लियर वगैरह नहीं होगी। नाइन्थ डे हुआ तो मैंने फिर Hyundai को कॉल किया कि भाई साहब किधर है मेरी गाड़ी, आप तो बोल रहे थे हो गई है। तो बोले कि लाइबिलिटी क्लियर नहीं करी है acko वाले ने अभी तक, तो वो हो जाएगी, हम आपको बता देंगे। फिर टेंथ डे हो गया, मतलब दोस्तों दो दिन पहले दिन मेरी गाड़ी आइडल पड़ी रही, कुछ काम नहीं हुआ उसमें, और ये तीन दिन मेरी गाड़ी फिर आइडल पड़ी रही होने के बाद भी, यानी पांच दिन मेरी गाड़ी ऐसे ही पड़ी रही। तो टेंथ डे पे मेरे को Hyundai वाले का कॉल आया कि सर acko वाले मेरा फ़ोन ही नहीं उठा रहे हैं, लाइबिलिटी क्लियर नहीं कर रहे, वो जो बंदा है वो मेरा फ़ोन नहीं उठा रहा है, आप प्लीज़ इनको कॉल करके देखिए एक बार। तो मैंने कहा चलो ठीक है मैं कॉल करता हूँ। उन्होंने मुझे नंबर दिया, मैंने उनको कॉल किया, उन्होंने मेरा फ़ोन कट कर दिया, मेरा भी फ़ोन नहीं उठाया। मैंने एक दो बार ट्राई किया। अब यहाँ पे फिर मेरा दिमाग ख़राब हुआ, यार आपने एक तो पहले क्लेम इनिशिएट करने में इतना टाइम लगाया, आप क्लेम सेटलमेंट में इतना टाइम लगा रहे हो। मैंने फिर से दोस्तों ट्विटर पे कंप्लेंट डाला कि यार ये मेरा आप देख सकते हैं स्क्रीनशॉट मैंने डाल दिया कि आप दो दिन तो आपने क्लेम्स मतलब इनिशिएट में लगाया था और आप फिर परेशान कर रहे हो क्लेम अप्रूव करने के लिए। सो, ये पूरा टाइम चला। फिर इसके बाद कॉल्स हुए, उनका कॉल आया कि सर हम लोग करते हैं, आप प्लीज़ ये मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है कुछ ये। मैंने कहा यार तीन दिन हो गए आप क्लेम लाइबिलिटी क्लियर नहीं कर रहे हो, and it's a small expense, कोई बड़ा एक्सपेंस भी नहीं है।
फिर उसके बाद भी दोस्तों कुछ बातें हुई, फिर उसके बाद टेंथ डे पे ही मेरी गाड़ी का लाइबिलिटी वगैरह क्लियर हुआ। हुंडई से मेरे को कॉल आया कि अब आप आ सकते हैं, लाइबिलिटी क्लियर हो गया आपका। सो दोस्तों ये था हमारा पूरा experience acko car insurance से रिलेटेड। यार मेरा जो ये चैनल है मैं हमेशा इस पर वैल्यू फॉर मनी की बात करता हूँ कि आप जो पैसा दे रहे हैं इसका वर्थ आपको मिल रहा है या फिर नहीं मिल रहा है। और यहाँ पे आपको क्या हो रहा है, पैसा दे रहे हो आपको झूठा साबित कराया जा रहा है, आपका टाइम वेस्ट हो रहा है, ये लोग क्लेम सेटल टाइम पे नहीं करेंगे और सारा क्लेम आपको दोस्तों नहीं देने वाले, ये कुछ ना कुछ क्लेम रिजेक्ट करेंगे। आप मेरी बात लिख के ले लीजिए, because ये चाहते हैं कि जो हज़ार हज़ार रुपये का डिडक्शन है ये आप जितनी बार क्लेम करें तो हज़ार रुपये हम अपनी जेब से दें, तो ये लोग सारे क्लेम नहीं करते। और सबसे बड़ी बात यार, आपको झूठा साबित कर रहे हैं, बार बार आपकी इंटीग्रिटी पे सवाल उठाते हैं ये लोग। मतलब मुझे बाद में रिसर्च मैंने थोड़ी करी तो समझ में आया कि acko की जो टीम है दोस्तों वो अभी बहुत नई है, बहुत छोटी है, तो इन लोग के पास पूरा मैन पावर अभी तक नहीं है। ये लोग थर्ड पार्टीज को काम देते हैं। फॉर एग्जांपल अगर सर्वेयर देंगे तो एक थर्ड पार्टी बंदे को देते हैं कोई और कंपनीज के, तो जो वो बंदे होते हैं उनकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती है इतनी acko के तरफ जो acko के प्रॉपर एम्प्लॉय की होगी। ये मेरी रिसर्च के हिसाब से मुझे पता चला और ये मैंने बाकी कंपनीज जो हुंडई वगैरह मारुति वगैरह से बात की तो मुझे समझ में आया कि उन लोगों ने भी रिकमेंड किया कि ऐसा ऐसा होता है acko में, अभी फिलहाल ये लोग नई टीम है करके। तो ये है दोस्तों, और आपका पैसा है, आपको देखना है कहाँ लगाना है। दो इनके इंश्योरेंस सस्ते रहते हैं, बट यार दो तीन हज़ार रुपये के चक्कर में मत पड़िए। ये सब कंपनीज मतलब खेल रही हैं आपके पैसों के साथ, आपके साथ खेल रही हैं। मेरे पास दूसरी गाड़ी भी है दोस्तों, मेरे आगरा में, वहाँ पे हम लोग की मारुति गाड़ी है एक, वहाँ पे हम लोग ने एक क्लेम लिया था, दूसरी कंपनी का इंश्योरेंस था, उससे क्लेम किया था। एंड लिटरली मैं उस कंपनी का नाम नहीं लूंगा, अदरवाइज वो एक प्रमोशन लगेगा कि मैं उस कंपनी का प्रमोट कर रहा हूँ और acko को डिग्रेड कर रहा हूँ, ऐसा कुछ मैं नहीं कर रहा हूँ। तो उधर मेरा जो experience रहा था वो बहुत अच्छा रहा था दोस्तों, मतलब विदाउट एनी क्वेश्चंस आस्क्ड, उन्होंने बस एक बार पूछा कैसे एक्सीडेंट हुआ एंड ऑल those stuff, और उन्होंने पूरा का पूरा क्लेम दिया था दोस्तों, सब कुछ उन्होंने कवर करके दिया था। सो, वो बाकी कंपनीज के इंश्योरेंस भले ही ज़्यादा रहते हैं तीन चार हज़ार, लेकिन दोस्तों वो वर्थ हैं, वो वैल्यू फॉर मनी है। मैंने भी ये इंश्योरेंस ये सोच के लिया था कि नई कंपनी चलो एक चांस दिया जाए, बट शायद ये मेरी सबसे बड़ी गलती थी। इनके मोबाइल इंश्योरेंस वगैरह भी I don't know कितने सही रहेंगे, मैं रिकमेंड यही करूँगा कि आप मत लीजिए। अभी खैर मेरा मोबाइल इंश्योरेंस में कोई ऐसा experience रहा नहीं है, बट एक बार मेरा जब गलत experience हो जाता है तो मैं उस कंपनी का रिकमेंडेशन आपको दोस्तों नहीं दे सकता हूँ। सो ये आपके ऊपर है। और प्लीज़ इस वीडियो को दोस्तों, मैं आज सब्सक्राइब करने के लिए नहीं बोलूँगा, लेकिन इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि मैं लिटरली चाहता हूँ कि acko के एम्प्लॉयज़ तक पहुँचे और उन्हें पता चले कि जो आप धमकियाँ देते हैं फ़ोन पे वो कितनी गलत हैं, कस्टमर के अगेंस्ट आप कितने बुरे बोल रहे हैं, कस्टमर रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको समझ में आनी चाहिए। आप इस तरह से किसी को नहीं धमका सकते कि आपका क्लेम अप्रूव नहीं होगा, जो करना है कर लीजिए। ये ज़माना 2021 का है, मैं आपको फिर से याद दिला दूं, ये नाइन्टीज़ का ज़माना नहीं है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली बार एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, बाय बाय, टेक केयर।